जय श्री राम मित्रों, मैं Seema Rohilla, मेरे चैनल माँ की रसोई पर आपका स्वागत है। तो आज हम लेकर आए हैं सीज़न की बाजरे की चिक्कियाँ, जो काफ़ी सेहतमंद होती हैं। तो देखते हैं, यहाँ पर हमने लिए हैं तिल, गुड़, आटा और हमने लिया है घी, देसी घी लिया है। अब हम इस चिक्की में घी का यूज़ करेंगे। आप चाहें तो करें, नहीं तो आप इसे ना भी करें तो भी चलेगा। तो यहाँ पर हमने आटा जो हमने लिया है उससे आधी क्वांटिटी में गुड़ लिया है। यहाँ पर तीन से चार चम्मच पानी डाल के हम इसे थोड़ा सा गुनगुना कर लेंगे। और हमें गुनगुना बस इसलिए करना है कि हमारा ये गुड़ अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाए। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालें, ज़्यादा पानी डालेंगे तो उसके जो मिठास होती है वो कम हो जाएगी, क्योंकि हमारा गुड़ पिघलने के बाद में पानी अपने आप से छोड़ देगा। तो ज़्यादा पानी नहीं डाला, तीन से चार चम्मच डाला और अच्छे से चाशनी हमारी तैयार हो गई। हल्के गुनगुने पानी में ही हमारा गुड़ अच्छे से पिघल गया है। तो यहाँ पर हमने बाजरे का आटा एक परात में निकाल लिया। हम यहाँ पर दो बाउल आटे का यूज़ कर रहे हैं। ये वज़न के हिसाब से हमने लिया तो दो सौ सवा दो सौ ग्राम के आसपास है और सौ ग्राम के आसपास हमने गुड़ को लिया है। तो मैंने इसको तोल के लिया था। और यहाँ पर हम डाल रहे हैं दो चम्मच या दो टेबलस्पून तिल। आप अपनी पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ये चाशनी हमारी थोड़ी गर्म थी, इसमें ही हमने दो चम्मच घी को मिक्स कर लिया है, ताकि जब हम इसे आटे में डालें तो हमारा घी और जो गुड़ की चाशनी है वो प्रॉपर तरीके से हमारे आटे में मिक्स हो जाए। तो हम इस चाशनी को थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। क्या होता है, आप कभी, मैं भी या आप भी, कई बार ऐसा होता है कोई चीज़ हमारी मात्रा में ज़्यादा हो जाती है, तो हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे तो आटा हमारा अच्छे से तैयार होगा। चाशनी हमारी पूरी लग जाने वाली है, पर फिर भी थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे। आटा हमारा जब अच्छे तरीके से हमें एहसास दिला देता है हाथों से ही कि इसमें मिठास काफ़ी हो गई है, तो अब आप इतने ही मिठास को डाल के इसको रोक दें। तो यहाँ पर मेरी सारी चाशनी इसके अंदर यूज़ हो गई है और एक अच्छा सा आटा मैं इसको लगा के तैयार कर रही हूँ। अब देखिए हल्का आटा सख्त है, तो मैं बहुत हल्का सा हाथ को गीला कर रही हूँ और आटे को चिकना कर लेती हूँ। हमें एकदम नरम सा स्मूथ सा आटा बना के तैयार करना है। ये देखिए जैसे हम थोड़ा अच्छी सी रोटियों का बनाते हैं। अब ये हमारा आटा देखिए बिखर नहीं रहा, अच्छे से हमारी ये लोई बन भी पा रही है। तो वो अब हम जब पूरी बनाएंगे तो ये हमारी लोई अच्छे से हमें हेल्प करेगी इसको बनाने में और तलने में। तो अच्छा सा डो तैयार हो गया। अब यहाँ पर हमने समान मात्रा में लोई बना ली और हमने यहाँ पर एक पॉलीथीन लेकर उसको चिकना कर लिया। इससे हमारी ये जो बाजरे की चिक्कियाँ हैं बनाने में आसानी होगी, साथ ही साथ इसको निकाल के तलने में भी आसानी होगी। ये टूटेगी नहीं, क्योंकि मीठी होती है तो हाथ पे चिपचिपाहट आ जाती है।
इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपको बनाने में बहुत आसानी होगी। तो इस तरीके से यूजुअली हम जो है बेलन की हेल्प से इसको एक नॉर्मल सी मट्ठी के तरीके से बना लेते हैं, पर क्या है यहाँ पर हम आपको दो तीन तरह से बनाना बताएंगे ताकि ये थोड़ी आकर्षक लगे, साथ ही बच्चों को भी खाने का इसको मन करे। तो इस तरीके से आप बनाना जैसे नॉर्मली बनाते हैं इस तरीके से आप इसको बना लीजिए। अगर आप इसमें कोई डिज़ाइन नहीं करना चाहते, ये देखिए। और अब हम दूसरी तरफ से इसको उठाएंगे आसानी से तो ये उठ भी जाएगी और बना भी लेंगे। तो अब दूसरे तरीके से देख लेते हैं। यहाँ पर इस बाउल को मैंने लिया है, इसमें हमारे ये थोड़ा सा डिज़ाइन है। अब हम इससे इसको प्रेस करेंगे और इसे भी हमने ऑयल लगा के चिकना किया हुआ है। अब हम इस प्रेशर इसको प्रेशर से इसको फैलाएंगे तो ये इक्वली फैल भी जाएगी और डिज़ाइन भी अच्छे से इस पर छप जाएगा। अब ये देखिए इस तरीके से इसको चिक्की को उतारना भी बहुत आसान है, ना ये बहुत मोटी है और ना ही ये बहुत पतली। तो अब हम दूसरा तीसरा तरीका देख लेते हैं। यहाँ पर हम इसको चिकना कर चुके हैं, हथेली की हेल्प से इसको हम दबा देंगे हल्का सा अपनी पसंद के अनुसार। अब यहाँ पर हम फोक की हेल्प से इस पर डिज़ाइन बनाएंगे। ये देखिए आप कुछ भी डिज़ाइन बना सकते हैं किसी भी तरीके से, जैसे आपका मन करे। तो यहाँ पर मैं आपको बस एक साधारण तरीका दिखा रही हूँ इसको एक आकर्षक बनाने के लिए, ताकि बच्चे भी खाएं। आप इस तरीके से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारी चिक्कियाँ रेडी कर ली हैं। ऑयल हमारा गर्म है, हाई टू मीडियम फ्लेम पे इस तरीके से हम एक एक दो दो करके ही उतारेंगे, क्योंकि ये खस्ता भी हैं, खस्ता होने की वजह से फैल ना जाए। इस बात का ध्यान रखते हुए हम इसे एक एक दो दो करके और बहुत धीरे धीरे करके उतारेंगे। ये समय भी ज़्यादा नहीं लेती, जल्दी से सिक जाती हैं। तो दोनों तीनों चीज़ों का ध्यान रखते हुए मीठी चिक्कियाँ हैं, बहुत आसानी से उतार के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ देखिए गर्मा गर्म आकर्षक दिखने वाली चिक्कियाँ हमारी बाजरे की रेडी हैं। तो सीज़न में बाजरे की चिक्कियों का आनंद लें और खस्ता नरम सी चिक्कियों को बनाएं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी रेसिपी को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही कमेंट करके बताएं कि आपको क्या चीज़ ज़्यादा अच्छी लगी। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।